हिंदी साहित्य के समकालीन कथाकारों में अपना विशेष स्थान रखने वाली कथाकार वंदना बाजपेयी जी की लिखी हुई कहानी सुनिए, विसर्जन। ये कहानी उनके कहानी संग्रह विसर्जन से ली गई है, जिसके प्रकाशक हैं एपीएन पब्लिकेशंस। तो शुरू करते हैं कहानी विसर्जन। हरिद्वार में गंगा अपने पूरे वेग से बह रही है, पतित पावनी गंगा, जिसमें दूर दूर से डुबकी लगाने लोग आए हैं। मैं भी इतनी दूर से अपने बचपन के मित्र व्योम के साथ यहाँ आई हूँ। फ़र्क बस इतना है कि वो अपने पाप धोने आए हैं और मैं अपना अतीत। मेरे हाथों में अस्थि कलश है, जिसमें मेरे पिता की अस्थियाँ हैं। रह रह कर मेरे मन में पुरानी स्मृतियाँ ताज़ा हो रही हैं। जब मैं पिछली बार यहाँ आई थी अपनी नानी के साथ, तब भी मेरे हाथों में एक अस्थि कलश था, जिसमें मेरी माँ की अस्थियाँ थीं। उस समय मैं कितनी व्याकुल थी, कितनी दुखी थी। बार बार अपनी नानी के आंचल में अपना मुंह छिपा कर रो रही थी। नानी के पास भी मुझे धीरज बंधाने के लिए कोई शब्द नहीं थे। कभी वो अपने आंसू पोंछती, कभी मेरे, और कभी कभी हम दोनों बेकाबू होकर चीख पड़ते। उस समय आंसुओं से धुंधली हुई आंखों से माँ की स्मृतियों के अतिरिक्त इस बात की फिक्र भी थी कि इतनी बड़ी ज़िंदगी उस माँ के बिना कैसे कटेगी, जिसके बिना मैंने एक कदम चलना भी नहीं सीखा। परंतु नहीं, अस्थि विसर्जन के बाद से आज तक माँ मेरे साथ है, भले ही वो स्मृतियों के रूप में या अपने विचारों के रूप में हो, पर वो है। लेकिन आज आज जब मैं पिता की अस्थियाँ प्रवाहित करने जा रही हूँ तो मेरी आंखों में आंसू नहीं हैं। मन में अजीब सी शांति है, क्योंकि मुझे विश्वास है कि आज जो मैं यहाँ छोड़कर जा रही हूँ वो सिर्फ अस्थियाँ नहीं, स्मृतियाँ भी हैं, और निश्चित रूप से इन्हें यहाँ विसर्जित करने के बाद मेरी आगे की ज़िंदगी सुकून और आराम से कटेगी। पिता का अस्थि कलश हाथ में है, पर स्मृतियों के झरोखे खोलकर फिर माँ झांक रही हैं। माँ जो मुझे हर रात सोते समय परियों की कहानी सुनाया करती थीं, लाल नीली सफ़ेद परियों की कहानियाँ जो बच्चों की दोस्त होती हैं और उनके सब दर्द तकलीफ़ दूर करने के लिए दूसरे ग्रह से दौड़ी चली आती हैं। एक दिन उनको बीच में रोक कर मैंने कहा था, मुझे परियों की कहानी नहीं सुननी है, आज मुझे अपने पापा के बारे में जानना है। सब बच्चों के पापा उनके पास रहते हैं, फिर मेरे पापा मेरे साथ क्यों नहीं हैं? उस समय मेरी उम्र तीन चार साल रही होगी, पर अपने जीवन में पिता की कमी को मैं शिद्दत से महसूस कर रही थी। जब बच्चे बताते कि मेरे पापा ने ये दिया, यहाँ घुमाने ले गए, साथ में ऐसे खेले, तो मेरा बाल मन भी अपने पिता के लिए मचलने लगता। माँ मेरा प्रश्न सुनकर मुस्कुराई और बड़े प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरते हुए बोली, तुम्हारे पापा और बच्चों के पापा की तरह नहीं हैं जो सिर्फ अपने बच्चों तक सीमित हों। वो दुनिया भर के बच्चों के लिए काम कर रहे हैं, उन्हें फुर्सत नहीं है। तुम तो यहाँ मेरे और अपनी नानी के साथ आराम से रह रही हो, पर दुनिया बच्चों के लिए इतनी खूबसूरत नहीं है। वहाँ गरीबी है, भूख है, शोषण है। क्या तुम चाहती हो वो उन बच्चों को वैसी ही तकलीफ में छोड़कर यहाँ सिर्फ तुम्हारे पास रहें? दुनिया भर के बच्चों का दर्द मेरे सीने में उतर आया। मैं माँ से लिपट कर बोली, नहीं माँ नहीं, पापा को कह दो कि वो दुनिया भर के बच्चों की देखभाल करें, बस कभी कभी मुझसे फ़ोन पर बात कर लिया करें। मैं सुनना चाहती हूँ कि मेरे पापा की आवाज़ कैसी है। माँ ने हाँ कह दिया, पर वो अपने वादे को पूरा न कर सकी। ये वादा तो क्या, वो हर वादे को अधूरा छोड़कर चली गई। कार एक्सीडेंट ने माँ को हमसे जुदा कर दिया। पापा माँ के हादसे में हुई मौत में भी नहीं आए। मैंने नानी से पूछा, क्या दूसरे बच्चों की ज़रूरत इस समय भी मुझसे ज़्यादा है? नानी ने माँ की बात को ही आगे बढ़ाते हुए कहा, तुम्हारे पास तो मैं हूँ और तुम्हारी माँ को तो अब वापस लाया नहीं जा सकता, पर बहुत से बच्चे हैं जिनकी माँ जीवन और मौत के बीच झूल रही हैं, अभी उन्हें बचाया जा सकता है। तुम्हारे पापा अगर उन्हें छोड़कर तुम्हारे पास आ गए तो उन बच्चों की माँ भी उनसे दूर हो जाएंगी। मेरी आंखें फिर नम हो गईं और होंठ बुदबुदा उठे, नहीं, बिल्कुल नहीं। उस दिन के बाद मैं कई बार पापा को ख्वाब में देखती और उनसे मिलने के ख्वाब बुनती। कभी अखबार में पढ़ती सीरिया में भुखमरी है तो सोचती पापा वहीं होंगे। कभी पता चलता अफ़गानिस्तान में तालिबान आतंक फैला रहा है जिसकी वजह से बच्चों की शिक्षा खतरे में है, तो सोचती पापा वहीं होंगे। फ़िलिस्तीन के बच्चों की तस्वीरें देखती तो मुझे विश्वास हो जाता मेरे पापा वहीं बच्चों की तीमारदारी कर रहे होंगे। हालांकि मैं अपने मन की बात किसी से साझा नहीं करती सिवाय अपने मित्र व्योम के, क्योंकि मुझे पता था बच्चे मेरी बात पर विश्वास नहीं करेंगे। सही भी है, उन्होंने तो सामान्य पापा देखे हैं, उन्हें क्या पता दूसरे बच्चों के लिए अपनी निजी खुशियां कुर्बान करने वाले पापा कैसे होते हैं। पर व्योम मेरी हर बात पर यकीन करता था, क्योंकि उसके पिता की मृत्यु नदी में डूब रहे एक बच्चे की जान बचाते हुए हो गई थी। बाद में उन्हें सरकार की तरफ से सम्मान भी मिला था। उसे अच्छे लोग और उनकी सच्चाई पर विश्वास था। वो अपनी माँ के साथ रहता था जो हमारे स्कूल में ही पढ़ाती थी। हम साथ बैठते और लंच शेयर करते। स्कूल में व्योम का होना मेरे लिए एक संबल था और अपने विचारों की दुनिया में कैद रहने वाली मुझसी लड़की में कुछ शब्द बोलने की इच्छा जागृत करने वाला उत्प्रेरक भी।
बचपन में माँ की सुनाई परिकथाओं की तरह इस परिकथा का भी अंत होना ही था। मेरा सत्रहवां जन्मदिन था जब नानी ने मुझे मेरे पापा के बारे में बताया। दरअसल पिछले कई महीनों से मैं अपने पापा से मिलने की बहुत जिद कर रही थी। काफ़ी समय से वो टाल रही थी। फिर उन्होंने रहस्य पर पूर्ण विराम लगाते हुए कहा, ठीक है, वैसे भी अब तुम इतनी बड़ी हो गई हो कि तुम सच्चाई सह सको। तुम्हारे पापा दुनिया भर के बच्चों की सेवा में नहीं लगे हैं। वे एक महान इंसान नहीं हैं। वो अपनी दूसरी पत्नी के साथ इसी देश में रहते हैं। मेरा दिल धक से रह गया। मैंने नानी को झकझोरते हुए कहा, आप झूठ बोल रही हैं नानी। अगर ऐसा है तो मेरे पापा कभी मुझसे मिलने क्यों नहीं आए? उनकी मुझसे क्या नाराज़गी है? नानी ने जो बताया वो और भी दर्दनाक था। मेरे पापा और माँ का प्रेम विवाह हुआ था। प्रेम की रोमानियत विवाह होते ही कर्तव्यों के बोझ में ख़त्म हो गई। उनके रोज़ झगड़े होते थे। मैं उस समय करीब साल भर की थी जब मेरे माँ और पापा का तलाक हुआ। जब बात मेरी कस्टडी की आई तो पापा ने कहा, मैं तुमसे क्लीन डिवोर्स चाहता हूँ, या तो नताशा को तुम रख लो और उसे फाइनेंशियल, इमोशनल हर तरह का सपोर्ट दो, या मैं रख लेता हूँ। या मैं रख लेता हूँ तो मैं उसे ये सब दूंगा, परंतु जो रखेगा पूरा रखेगा। नताशा दूसरे से बिल्कुल नहीं मिलेगी। इससे हम दोनों नताशा के नाम पर इमोशनल ब्लैकमेलिंग से बच जाएंगे। तुम्हारी माँ ने बहुत विरोध किया था पर पापा नहीं माने। उनका कहना था कि जब रिश्ता ख़त्म करो तो जड़ से ख़त्म करो, आधे अधूरे रिश्ते हमेशा दर्द देते हैं। माँ ने मुझे रखने की इच्छा जाहिर की और अपने पिता से कभी न मिलाने के वादे के साथ मुझे नानी के घर ले आई। मेरे सामने ये बात किसी घिनौने सच की तरह आई थी। वो रात मेरी ज़िंदगी की सबसे दुखद रातों में से एक थी। मेरे पिता ने मेरी माँ को ही तलाक नहीं दिया, उन्होंने मुझे भी तलाक दिया था। मैंने देखा था मेरी सहेलियों में जिसके भी माता पिता का तलाक हुआ था, वो बच्चे चाहे जिसके पास रहें, अगला पेरेंट उनसे मिलने आता था, घुमाने ले जाता, वह उनकी समस्याओं में साथ देता। ठीक भी तो है, माँ बाप के अलगाव में बच्चों का कोई कसूर तो होता नहीं, फिर उन्हें सज़ा क्यों? उन्हें तो अपने माता पिता दोनों के प्यार का हक है, फिर क्यों मेरे पापा ने क्लीन डिवोर्स के नाम पर मुझसे भी अपने सारे संबंध खत्म कर लिए? उस दिन से मन में बस एक तड़प बस गई कि मैं पापा से मिलूं और उनसे ये पूछूं कि वो मुझसे कभी मिले क्यों नहीं। मेरे मन में कहीं ना कहीं एक आशा थी कि जब मैं अपने पापा से मिलूंगी तो वो मुझे सॉरी कहेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें भी अपने फैसले पर पछतावा होगा। ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी पिता की अपने बच्चे से मिलने की इच्छा ही ना हो?
मैंने अपनी माँ की पुरानी डायरियाँ खंगालना शुरू किया। एक फ़ोन नंबर पर मुझे शक हुआ। मैंने अंदाज़ लगाते हुए फ़ोन लगाया। फ़ोन मेरे पापा प्रतीक खुराना ने ही उठाया। नाम का परिचय होते ही मेरी आवाज़ थमसी गई। मैं मुश्किल से घरघराते गले से इतना बोल पाई, पापा पापा मैं आपकी बेटी नताशा नताशा खुराना। मैंने अपना व माँ का संक्षिप्त सा परिचय दिया। उधर से थोड़ी देर बाद उत्साहहीन आवाज़ आई हम्म तो क्या दुनिया का कोई पिता अपनी बिछड़ी हुई बेटी से इतने साल बाद परिचय होने पर इतना ही संयत हो सकता है? खुद ही अपने प्रश्न को परे झटक कर अपने आंसुओं को रोकते हुए मैंने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, पापा, मैं एक बार आपसे मिलना चाहती हूँ। उन्होंने फिर हूँ कहा और फ़ोन रख दिया। मैं संज्ञा शून्य सी बैठी रही। थोड़ी देर बाद उनका एसएमएस आया जिसमें उनका एड्रेस था। मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। मेरे पापा केरल में रहते थे। मैंने नानी से पापा से मिलने की बात कही। मेरी मानसिक स्थिति को देखते हुए नानी ने हाँ कर दी। मैंने पापा को उनसे मिलने आने की तारीख बता दी। पापा मुझे लेने एयरपोर्ट आए, पर उनके चेहरे पर कोई उत्साह नहीं था। कितना सोचा था, पर पापा को पापा चिल्लाते हुए कसकर हक कर लेने की मेरी हिम्मत भी जाती रही। रास्ते भर हमारे बीच मौन पसरा रहा। घर आकर पता चला पापा अपनी दोस्त रीटा के साथ रहते हैं। रीटा अमेरिकी नागरिक है, उसके कोई बच्चा नहीं है। ये पूछने की मेरी हिम्मत नहीं थी कि रीटा ही वो औरत है जिसके कारण पापा ने माँ को तलाक दिया था, या पापा एक और तलाक देकर अब रीटा के साथ रहते हैं। मैंने मनी मन फैसला किया, मुझे क्या करना है उनकी निजी ज़िंदगी के पर्दे हटाकर। मेरे लिए इतना ही काफ़ी है कि मैं अपने पापा के साथ हूँ, आगे भी उनसे मिल सकती हूँ, उनके साथ वक्त बिता सकती हूँ। अब मैं अनाथ नहीं हूँ, मेरे साथ मेरे पापा हैं। ज़िंदगी जिन्हें बहुत कम देती है, उन्हें थोड़े मिले में बहुत संतुष्टि होती है। और मेरे जीवन की थाली तो माँ पिता के प्यार से शुरू से ही खाली थी। शाम धीरे धीरे घर में उतर आई थी। केरल की सुंदरता शाम को अपने पूरे शबाब पर थी। लोगों से सुना था, पर जाकर देखने से एहसास हुआ पुराणों में वर्णित देवलोक शायद केरल में ही होगा। मैं मोबाइल उठाकर जहाँ तक नज़र जाती क्लिक करने लगी। यूँ भी घर का माहौल बहुत शांत था। तभी रीटा के चाय के कप के रखने की आवाज़ से कुछ चुप्पी टूटी। चाय पीते हुए मैंने अपने बारे में पापा को बताने की कोशिश की। पापा सर झुकाए चुपचाप सुनते रहे। रीटा अपना कप लेकर दूसरे कमरे में चली गई। मुझे लगा शायद वो हमें एकांत देना चाहती है, पर दो तीन दिन यही क्रम चलता रहा और चार दिन में ही मेरा भ्रम किसी फूले हुए गुब्बारे की तरह फूट गया। रात के सन्नाटे में दूसरे कमरे से रीटा और पापा की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थीं। रीटा पापा को मेरे साथ बिल्कुल भी नहीं देखना चाहती थी। तभी पापा की मेज पर हाथ पटकने की तेज आवाज़ आई। वो गुस्से में चिल्ला रहे थे, ये क्या लगा रखा है? वो मेरी बेटी है, मैं उसे तुम्हारे लिए कैसे छोड़ दूं?
ओह पापा, मेरे होंठ बुदबुदा उठे। मैंने खिड़की से चांद को देखा, पर आसमान में चांद कहाँ था? वो तो मेरे मन में उतर आया था। उसके बाद की कोई आवाज़ मैंने नहीं सुनी। मैं एक बार फिर परियों की दुनिया में थी, जहाँ मैं हंस रही थी, खिलखिला रही थी। वहीं रानी परी के रूप में माँ थी। मैंने माँ को चिल्लाकर बताया, माँ, अब तुम्हें मेरी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास पापा हैं। जानती हो, उन्होंने रीटा से कहा है उनके लिए मैं महत्वपूर्ण हूँ, समझी माँ? मैं पापा के लिए महत्वपूर्ण हूँ। माँ के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान झलक उठी। माँ ने छड़ी घुमाई और मैं नींद के आगोश में चली गई। मैं सुबह हंसते मुस्कुराते हुए उठी। आज मुझे वापस घर जाना था, पर जाने के पहले वापसी का गिफ्ट तो पापा ने कल रात ही दे दिया था। मैंने खुशी खुशी अपना सामान पैक कर लिया। मैं पापा के साथ एयरपोर्ट की तरफ चल दी, पर मुझे पापा के चेहरे पर कोई भावनात्मक चिन्ह दिखाई नहीं दिया। और एक बार फिर उन्हें जोर से चिल्लाकर पापा कहकर हक करने की हिम्मत जाती रही। घर आकर एक बार फिर मैं अपनी परिकथाओं में खो गई। यूँ तो इंतज़ार का मौसम बड़ा कठिन होता है, पर मेरे लिए ये दिन बहुत सुखद थे। मैंने पापा की पसंद के पर्दे, बेडशीट, फ्लावर बेस आदि खरीदे। हालांकि पापा ने अपनी पसंद बताई नहीं थी, पर केरल वाले घर के डेकोरेशन को मैंने अपनी पसंद समझा और उसी के अनुरूप अपना घर सजाने लगी। नानी शायद कुछ कहना चाहती थी, पर मेरे उत्साह को देखकर चुप हो जाती। और मैं मैं तो कुछ सुनने के मूड में ही नहीं थी। पर कहते हैं ना कि अति हर चीज़ की बुरी होती है, इंतज़ार की भी। घर का डेकोरेशन बदलने के बाद मुझे एक एक दिन भारी लगने लगा। मुझे रोज़ लगता अब पापा का फ़ोन आएगा, अब आएगा, पर महीने भर बाद भी जब फ़ोन नहीं आया तो मैंने ही इंतज़ार पर पूर्ण विराम लगाते हुए पापा को फ़ोन किया। फ़ोन किसी दूसरे व्यक्ति ने उठाया। ओह, पापा ने अपना नंबर बदल लिया था। मैंने उनके घर के पते पर कांटेक्ट करने की कोशिश की। पता चला पापा रीटा के साथ हमेशा के लिए अमेरिका चले गए हैं। मुझे चक्कर सा आ गया। पापा ने मेरी जगह रीटा को चुना था। उन्होंने एक बार फिर मुझे त्याग दिया था। मैं दर्द से भर उठी। मेरे पास रोने और तड़पने के सिवा कोई चारा नहीं था। वो सावन का महीना था। उस रात बादल कुछ ज़्यादा ही बरसे, क्योंकि उसमें मेरे आंसू भी शामिल थे। मैं एक बार फिर अनाथ महसूस कर रही थी। इतने बड़े अमेरिका में मेरे लिए अपने पापा को ढूंढना असंभव सा था। मुझे हर पल लगता कोई अपनी बेटी के प्रति इतना क्रूर कैसे हो सकता है। मुझसे मिलने के बाद मेरे पापा मुझे कैसे ठुकरा सकते हैं। मैं हर दिन आशा करती कि कभी ना कभी पापा को अपनी गलती का एहसास होगा और वो मुझे सॉरी बोलेंगे। कम से कम इतना तो मैं डिज़र्व करती हूँ।
मेरी मानसिक हालत बिगड़ रही थी। उधर मेरे बारहवीं के एग्ज़ाम पास आ रहे थे। नानी ने मुझे कोचिंग पढ़ाने के लिए सुबोध सर से बात की। सुबोध सर स्कूल के पास ही कोचिंग पढ़ाते थे। मेरी क्लास से कई बच्चे पढ़ने जाते थे। जब मैंने पहली बार सुबोध सर को देखा तो देखती रह गई। सुबोध सर की उम्र कोई चौवालीस पैंतालीस वर्ष होगी। ऊंचा कद, गंभीर व्यक्तित्व और बालों में झांकती हल्की सफ़ेदी। मुझे उनमें एक आदर्श पिता की छवि नजर आई। सुबोध सर बहुत अच्छा पढ़ाते थे, पर वो बच्चों के प्रति कुछ ज़्यादा ही कठोर रहते। ढेर सारा काम देते और काम पूरा न करने पर बहुत डांटते। लड़कों की तो पिटाई भी कर देते। लड़कियों को पिटाई से तो छूट मिल जाती, पर देर तक लेक्चर सुनना पड़ता। कभी किसी बच्चे से उन्होंने मुस्कुराकर बात की हो, ऐसा तो किसी ने नहीं देखा था। बात बात पर बच्चों को गधे की उपाधि देने वाले सुबोध सर से अगर एक सवाल भी ज़्यादा पूछ लो तो उपाधियों का पूरा संदूक खोलकर बैठ जाते और जी भर भर के बांटते जाते। उनकी क्लास खत्म होने के बाद बच्चे उनके बारे में बहुत ऊटपटांग बोला करते, उनकी नकल कर कर के उनका मजाक उड़ाते। रितेश चिढ़कर अक्सर कहता, सुबोध को बड़ा घमंड है, जाने क्या समझता है अपने को। बारहवीं पास करते हम सबको ये ज्ञान हो ही जाएगा जिस पर इतना इतराते हैं और हम सबकी इज्जत धो डालते हैं। सब बच्चे हंसते हुए उसकी हाँ में हाँ मिलाते, पर उनका कठोर व्यवहार मुझे अपनी तरफ खींचता। मुझे लगता हम सब बच्चे ठीक से पढ़ते नहीं शायद, इसलिए वो ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं। मैं सभी बच्चों से कहती, तुम लोग अच्छे से पढ़ो, फिर देखना सर कितने खुश होंगे। बच्चे मेरा मजाक उड़ाते हुए कहते, तुम ही करो उन्हें खुश, हमारे लिए तो वो दुखी ही भले। उनको खुश करने के लिए मैं बहुत मेहनत करने लगी। कभी कभी जल्दी जाकर उनके घर में बैठकर सवाल हल करती ताकि सर देख सकें कि मैं कितना पढ़ रही हूँ। बच्चों के बीच एस सी वर्मा के न्यूमेरिकल्स बहुत कठिन माने जाते थे। मैं दिन रात उन्हीं न्यूमेरिकल्स में लगी रहती, सॉल्व होने पर खुशी से सर को दिखाती। अब सर थोड़ा थोड़ा मेरी तरफ ध्यान देने लगे थे। उस दिन जब सर ने सभी के सामने कहा, तुम सब बस घास छीलने आते हो, नताशा को देखो वो कितनी मेहनत कर रही है, मुझे उस पर गर्व है। फिर मेरी तरफ देखते हुए बोले, नताशा ब्रेन एंड ब्यूटी का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। कहते हुए उनके शब्द सांसों की ध्वनि के साथ लरज रहे थे। खुशी के मारे उस दिन मैं ठीक से नहीं पढ़ पाई। मैं तो सातवें आसमान में परियों के बीच थी। एक ऐसा टीचर जो सबसे गुस्सा करता हो, वो मेरी तारीफ़ कर रहा है। आखिरकार मैंने अपने प्रति उसका नज़रिया बदल ही दिया। मैं मैं पत्थर को मोम कर सकती हूँ। लेकिन क्लास के बाद बच्चों ने मुझसे कहा, ये तो अखरोट से किशमिश हुए जा रहे हैं, ज़रा बच के रहना। मैंने बात को हंसी में उड़ा दिया। उस दिन के बाद से सर खुद मुझे कुछ एक्स्ट्रा नोट्स देने लगे, कुछ एक्स्ट्रा सवाल देते और उनको सॉल्व न कर पाने पर एक्स्ट्रा टाइम देकर मुझे समझाते भी।
मैं भी बहुत मेहनत से पढ़ती। मैं सुबोध सर को निराश नहीं करना चाहती थी। मैंने सोच रखा था जिस दिन मेरा रिज़ल्ट आएगा और अगर मेरे अच्छे नंबर आएंगे तो मैं सुबोध सर को बताऊंगी, सर आप मुझे बिल्कुल अपने पापा की तरह दिखते हैं, क्या मैं आपको एक बार पापा कह सकती हूँ? मुझे विश्वास था कि वो ना नहीं करेंगे, क्योंकि उनका वात्सल्य मैंने कई बार महसूस किया था। वो बड़े स्नेह से कभी मेरी पीठ पर, कभी चेहरे पर और कभी जांघ पर हाथ फेरते और कहते, तुम मेरी इस क्लास का ब्राइटेस्ट स्टार हो। मैं खुश हो जाती और एक परिकथा अपने दिमाग में फिर से बुनने लगती। उस दिन क्लास में सुबोध सर ने सब बच्चों को टेस्ट पेपर दिया। मेरा टेस्ट पेपर सबसे कठिन था। जब मैंने शिकायत की तो सर ने कहा, तुम कर सकती हो और अगर नहीं कर पाओगी तो मैं तो हूँ ही। ओ सर, बिल्कुल पिता की तरह मुझे सबसे आगे देखना चाहते हैं। अपने भाग्य पर इतराते हुए मैं सवाल हल करने लगी। मुझे ध्यान ही नहीं रहा सारे बच्चे अपना पेपर जमा करके जा चुके हैं। मैंने सॉरी सर कहते हुए अपना पेपर पकड़ा दिया तो वो मुझे ही घूर रहे थे। आज उनकी दृष्टि कुछ अलग थी। उन्होंने मुझे बैठने का इशारा किया और मेरे पास मुझसे सटकर बैठ गए। मुझे कुछ अजीब सा लगा, ये तो मेरी परिकथाओं में नहीं था। उन्होंने कहा, लाओ मैं तुम्हें इस पेपर के सवाल समझा दूँ। मैं सवाल समझने लगी। सवाल समझाते समझाते उनका हाथ मेरे सीने पर जा लगा। मुझे सॉरी कहकर अपना हाथ हटाने की जगह वो अपने हाथ से सहलाते हुए बोले, तुम तो अजंता और एलोरा की मूर्तियों की तरह सुंदर हो। मैं दीवाना हुआ जा रहा हूँ। बस आज। उनका वाक्य खत्म भी नहीं हो पाया कि मैंने अपना रजिस्टर उनके सर पर दे मारा और वहाँ से भागकर बाहर सड़क पर आ गई। मैं सड़क पर रोते हुए बेतहाशा दौड़ रही थी। मेरे दिल को गहरा आघात लगा, जिसे पिता की तरह समझा वो इतना नीच निकला। पापा ने भी रीटा के लिए मुझे छोड़ दिया। ओ पापा, ओ पापा, मेरा कोई पापा नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं। पता नहीं क्यों, पर उस समय मैं पापा को याद कर रही थी। ये ऐसा सदमा था जिसे मेरा दिल बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहा था। मैंने वापस अपने को उदासी के कफन में कैद कर लिया। नानी मुझसे बड़े प्यार से पूछती, पर मैं उन्हें कुछ बता ना पाती। कैसे बताऊं, क्या बताऊं? फिर कहीं ना कहीं मुझे ये विश्वास था कि सुबोध सर भले ही बहक गए हों, पर देर सबेर उन्हें अपनी गलती का एहसास होगा। वो वो मुझसे सॉरी बोलने ज़रूर आएंगे। कम से कम इतना तो मैं डिज़र्व करती हूँ। पर कोई नहीं आया, ना सुबोध सर ना ही पापा। मैं बारहवीं में फेल हो गई। जहाँ व्योम पूरी दिल्ली जोन का टॉपर बना, वहीं मैं फेल। व्योम का एनआईटी में सिलेक्शन भी हो गया था। जिस दिन उसे ज्वाइन करना था वो मुझसे मिलने आया था, पर मैंने अपना दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। व्योम बहुत देर तक खटखटाता रहा, पर मैंने दरवाज़ा नहीं खोला।
नानी ने भी बहुत मिन्नतें करी, पर मैंने दरवाज़ा नहीं खोला तो नहीं खोला। व्योम मुझसे बिना मिले चला गया। मैं जानती थी कि अब मेरा कोई साथी नहीं है जिससे मैं अपना दुख सुख बांट सकूँ। फिर भी व्योम से न मिल पाने का मलाल मुझे कभी नहीं हुआ। पिछले दिनों कितना कुछ घट गया जीवन में, कितना पीछे हो गई मैं, और व्योम व्योम तो मुझसे बहुत आगे हो गया। वो अभी भी है एक महान पिता का बेटा, दिल्ली जोन टॉपर, एनआईटी में सेलेक्ट। मैं मैं तो उससे आंख मिलाने के काबिल भी नहीं रही। कल को वो आसमान का सूर्य होगा और मैं मैं उसे आवाज़ भी दूंगी तो नहीं सुन पाएगा। क्या सुनना चाहेगा भी? नानी हर कदम में मेरे साथ थीं। मैंने हिम्मत जुटाकर अगले साल बारहवीं का इम्तहान पास कर लिया और फिर ग्रेजुएशन। एक स्कूल में मेरी नौकरी लग गई। मेरी शिक्षा के हिसाब से तनख्वाह कम ही थी, पर बच्चों के साथ मेरा मन लग गया। एक बार फिर मेरे जीवन में परियां थीं और उनके किस्से थे। मैं धीरे धीरे खुश होना सीख रही थी। तभी प्रिंसिपल के रूप में महेश जी आए। पचास की उम्र के महेश जी बहुत ही कर्मठ थे। वो अक्सर टीचर्स को बुलाकर मीटिंग करते और स्कूल की व्यवस्था व बच्चों की शिक्षा को नए तरीके से बेहतर बनाने पर जोर देते। स्कूल को अच्छा बनाने के लिए वो बहुत कृत संकल्प और कठोर थे। इतने कठोर कि किसी टीचर से सीधे मुंह बात नहीं करते थे। जरा सी बात पर डपटते। किसी को छुट्टी चाहिए या जल्दी घर जाना हो तो महेश जी का उत्तर हमेशा ना होता। स्टाफ रूम में चाय की चुस्कियाँ और टाइम पास मूंगफली पर तो जैसे कर्फ्यू लग गया था। टीचर्स उनकी बुराई भी दबी जुबान में धीरे धीरे करती। ये कहाँ से मैनेजर मिश्रा जी ने अजायब घर का जानवर हमारे सर पर लाकर पटक दिया है, ना जीने दे रहा है ना मरने। पर ना जाने क्यों मुझे महेश जी का व्यक्तित्व बहुत चुंबकीय लगता और खिंचाव सा महसूस होता। वो बच्चों के लिए कितना कुछ करना चाहते थे, फिर बच्चे तो मेरी जान थे। शुरू शुरू में वो मुझसे भी बहुत चिढ़ते थे। उनके अनुसार काम करने की ललक में मैं बच्चों के लिए नए नए एजुकेशनल टूल्स बनाती और उन्हें दिखाती। धीरे धीरे वो खुश होने लगे। एक दिन ऐसा भी आया कि उन्होंने स्टाफ में सबके सामने कहा, देखो नताशा कितना अच्छा काम कर रही है, तुम सब भी सीखो। इस तारीफ़ को सुनकर मेरे पाँव ज़मीन पर नहीं आसमान में बादलों पर सवार हो गए। जिस दिन मुझे पता चला कि महेश जी विधुर हैं तो मेरा मन करुणा से भर उठा। मैं जो किचन का मुँह भी नहीं देखती थी, नानी से नए नए पकवान बनाना सीखने लगी। जिस दिन पहली बार मैं नए पकवान बनाकर महेश जी के लिए लंच में पैक करके ले गई, वो किसी बच्चे की तरह भावुक हो गए। उन्होंने मुझे पास बिठा लिया और अपनी पत्नी के बारे में बताने लगे। महेश जी ने कई साल पहले अपनी पत्नी को खो दिया था। बेटा बहू दूसरे शहर में रहते थे, वह बेटी दामाद अमेरिका में। अकेलापन उन्हें खाने को दौड़ता, इसीलिए वो अपनी पूरी ताकत स्कूल के काम में झोंक देना चाहते थे, ताकि जब वो बिस्तर पर जाएं तो इतने थके हुए हों कि जाते ही उन्हें नींद आ जाए। बताते बताते उनकी भी आंखें बार बार भर रही थीं। मैंने उनका ये रूप पहली बार देखा था। उनकी आंखों की नमी मेरी आंखों से ही बहने लगी।
अब तो मैं लगभग रोज़ ही उनके लिए लंच ले जाती, वो बड़े मन से खाते। एक दिन उन्होंने मुझसे भी साथ में खाने को कहा, मैं इनकार न कर सकी। लंच शेयर करते करते हमारे दिल के दर्द भी शेयर होने लगे। मुझे मेरे पिता मिल गए थे। इस बार मैं किसी भी कीमत पर उन्हें खोना नहीं चाहती थी। मैं उनके ज़्यादा से ज़्यादा काम करने लगी। नादान मैं कहाँ जानती थी कि आदमी के दिल का रास्ता तो पेट से होकर जाता है, पर पेट भर जाने के बाद एक और भूख जागती है। शायद उसी भूख के लिए वो मेरे साथ लंच शेयर करते हुए अपने दुखों को गिना गिना कर सहानुभूति बटोरने का प्रयास कर रहे थे। एक शाम उन्होंने मेरे सामने वो प्रस्ताव रख ही दिया जो मेरे कानों में पिघले शीशे की तरह चुभा। जी में तो आया कि अभी उनके मुंह पर थूक दूं, पर अब मैं बारहवीं की नताशा नहीं थी, बड़ी हो गई थी। मैंने खून का घूंट पीते हुए उनसे वो प्रश्न किया जिसे मेरे कान सुनना नहीं चाहते थे। मैंने उनकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, ठीक है, अगर ऐसा है तो फिर क्यों ना अब हम शादी कर लें। महेश जी एकदम से बिफर पड़े। पागल हो गई हो क्या? मेरे बच्चे भी तुमसे बड़े हैं, उनकी शादी हो चुकी है, नाती पोते हैं मेरे। मैं छोटे शहर का हूँ, तुम्हारी तरह दिल्ली का नहीं, जहाँ उतने सामाजिक नियम नहीं हैं। यहाँ सब चलता है, पर छोटे शहरों में जरा सी बात पर समाज परिवार को बेदखल कर देता है। मुझे मेरा उत्तर मिल गया था। मेरी आंखें भर आईं, गला सूख गया और मेरे कदम घर की ओर बढ़ चले। एक बार फिर मेरी परिकथा का अंत हुआ। मैंने स्कूल की नौकरी छोड़ दी। महेश जी ने बड़े आराम से मेरा इस्तीफ़ा स्वीकार कर लिया। शायद उन्हें खेलने के लिए कोई और खिलाड़ी मिल गया था। मैं फिर से अपने अकेलेपन के कफन में कैद हो गई। छः आठ महीने मैं घर से बाहर निकली ही नहीं। अजीब बात यह थी कि इस दौरान मैंने महेश जी को याद नहीं किया, बल्कि मुझे लगातार पापा की याद आती रही। बार बार लगता कि मेरी भावनाएं कहीं से कैसे भी पापा तक पहुंचेंगी और पापा मुझे फ़ोन करेंगे। पापा कहेंगे, सॉरी नताशा, मुझे तुम्हें छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। अब मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ। मुझे अपनी गलती पर पछतावा है। देखो तुम परेशान मत होना, मैं आ रहा हूँ, मैं हूँ तुम्हारे साथ। पर नहीं, कोई फ़ोन नहीं, कोई सॉरी भी नहीं। शाम कुछ गहरा रही थी, तभी नानी ने आकर बताया, व्योम आया है, जाके मिल लो। कार खरीदी है उसने, बड़े उत्साह से आया है दिखाने, देखो मना मत करना। कब तक ऐसे अंधेरे में मुंह छिपाए बैठी रहोगी? कुछ तो मेरे बुढ़ापे का ख्याल करो। पति छोड़ गया, बेटी छोड़ गई, पर तुम्हारी चिंता में मैं मर भी नहीं पा रही हूँ। नानी रोने लगी। यूँ तो नानी के रोने का मुझ पर कोई असर नहीं होता, पर आज न जाने क्यों असर होने लगा। इतने दिनों से भावना विहीन जीवन जी रही थी, आज हल्की सी सुरसुराहट हुई। पर जैसे रेत में पानी डाल दो तो गहरे अंदर चला जाता है और ऐसा लगता है रेत भीगी तक नहीं, वही हाल मेरा था। फिर भी खुद को संभाल कर ड्राइंग रूम में आ गई। मुझे देखकर व्योम खुशी से चिल्लाया, अरे मोटी, क्या हाल बना रखा है? फिर थोड़ा रुक कर बोला, अरे यार, अब तो तुझे मोटी भी नहीं कह सकता, तू तो कद्दू से भिंडी हो गई है। देख, कम से कम लौकी हो जा, ताकि मेरा मोटी कहने का अधिकार बना रहे।
व्योम ने कुछ ऐसे अंदाज में कहा कि मुझे हंसी आ गई। नानी ने सौ के नोट से मेरी नज़र उतारी। उनकी आंखों में आंसू थे। व्योम ने नानी के हाथ से नोट लपक कर कहा, वाओ नानी, आज तो सौ रुपये मेरे हुए। नानी ने व्योम के हाथ से रुपए छीनते हुए कहा, नहीं नहीं, ये रुपए तुम मत लो, वैसे भी तुम अब कमाने लगे हो। नानी ने व्योम के सर पर हल्की सी शपथ लगाते हुए कहा। व्योम ने झट से नानी के पांव छू लिए और बोला, नानी ये तो ज़्यादती है, देखिए आपके लिए तो मैं अभी भी छोटा हूँ। फिर दीपावली पूजा आदि पर दिए गए आपके ये सौ रुपये के नोट पर मेरा अधिकार है। चल मोटी, जरा अपना नक्शा ठीक कर, नई कार लिए थोड़ा घूम के आएंगे। कहते हुए व्योम ने मेरी ओर कार की चाबी फेंक दी। रिफ्लेक्स एक्शन के तहत मैंने चाबी कैच कर ली। नानी कहने लगी, जैसे चाबी पकड़ी है ना, ज़िंदगी भी अब पकड़ में आ जाएगी। मैं अपने को थोड़ा बहुत ठीक ठाक करके व्योम के साथ कार में बैठ गई। कितने समय बाद मैंने शाम की ठंडी हवा को अपने गालों पर महसूस किया। सूरज डूब रहा था, पर उसने भी आसमान को इंद्रधनुषी रंगों से रंग दिया। कोई कितना भी चमक ले, डूबना नियति है, पर डूबो तो भी ऐसे कि अपने रंग चारों ओर बिखेर दो। मैंने अपना दुपट्टा देखा, सर्द सफ़ेद। दुनिया में इतने रंग होते हुए भी उसमें कोई रंग नहीं। न जाने कब से मुझे सफ़ेद रंग भाने लगा था। मेरी ज़िंदगी को सूट भी तो यही रंग करता है। एक हूक सी मन में उठी और आंख भर आई। ये क्या, तुम निरुपमा रॉय की तरह बात बात पर रोने लगती हो? व्योम ने मेरी ओर देख कर कहा। हम इंडिया गेट गए। व्योम बचपन से लेकर अभी तक की कितनी सारी बातें बताता रहा और मैं सोचती रही, ऐसे भी लोग दुनिया में होते हैं जिनके जीवन में इतनी सारी बातें बताने को होती हैं। कई घंटे वहाँ गुजारने के बाद हम वापस घर आ गए। व्योम नानी से हंसकर बोला, नानी देखिए, आपकी अमानत आपको सही सलामत लौटा रहा हूँ, और कार की चाबी हवा में हिलाते हुए चला गया। मैं फिर अपने उसी कमरे में आ गई जिसकी खिड़कियाँ अभी भी बंद थीं। गहरे रंग के पर्दे पड़े थे और जीरो वाट का बल्ब टिमटिमा रहा था। न जाने मुझे क्या सूझा, मैंने पर्दे हटाकर खिड़कियाँ खोल दीं। महीनों बाद ठंडी हवा का झोंका मुझे अच्छा लगा। मेरे होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। बाहर दूज का चांद भी मुझे देखकर मुस्कुरा उठा। मैंने ट्यूबलाइट जला दी और अपना बेतरतीब कमरा एक सा करने लगी। तभी नानी आ गई और बोली, वाह, व्योम ने चंद घंटों की मुलाकात में तेरी ट्यूबलाइट जलवा दी। अगर ये साथ ज़्यादा देर का होता तो। मैंने नानी की ओर पलट कर देखा। उनके अधूरे वाक्य को समझते मुझे देर न लगी। नहीं नानी नहीं, आप जो कहना चाहती हैं वो उचित नहीं है। व्योम कितना इमेच्योर है, बच्चा सा, या शायद दुखों ने मुझे मेरी उम्र से बहुत बड़ा बना दिया है। जो भी हो, ये सोचना भी गलत है। कहते हुए मैंने लाइट बंद कर दी। अंधेरे के कारण नानी के चेहरे के भाव को तो मैं नहीं देख पाई, पर उनका सॉरी अब नहीं कहूँगी बहुत देर तक मेरे कानों में बजता रहा और दर्द की एक लकीर खींचता रहा।
व्योम की बातों का असर हो या समय खुद ही घाव भरने की कोशिश करता है। उस दिन के बाद से मैं थोड़ा बहुत कमरे से बाहर निकलने लगी। कुछ दिन तक मंथन करने के बाद मैंने नानी से कहा, नानी, मैं कुछ समय के लिए दिल्ली से बाहर किसी दूसरे शहर में काम करना चाहती हूँ। शायद मैं इस निराशा से निकल सकूँ। नानी ने हाँ कहते हुए मुंबई का नाम सुझाया। मुंबई आमतौर पर अकेली लड़कियों के लिए सुरक्षित माना जाता है। कभी हमारे पड़ोस में रहने वाले शर्मा अंकल आजकल अपनी पत्नी व बेटे बहू के साथ मुंबई में रह रहे थे। शर्मा अंकल साहित्यिक व्यक्ति थे। नानी भी साहित्य बहुत पढ़ती थीं। अक्सर नानी से उनकी साहित्यिक चर्चा हुआ करती थी। नानी ने उनको फ़ोन करके कहा, जब तक इसे कोई नौकरी नहीं मिल जाती, कृपया इसे अपने संरक्षण में रख लीजिए। शर्मा अंकल ने तुरंत हाँ कर दी। नानी निश्चिंत हो गई और मैं अपना सामान पैक करके नए शहर में खुद को फिर से नए तरीके से स्थापित करने के लिए उड़ चली। यहाँ भी शर्मा अंकल के घर में कभी कभी साहित्यिक गोष्ठियाँ होती थीं। नानी की वजह से मुझे भी पढ़ने का थोड़ा शौक़ था। इन्हीं गोष्ठियों का ये असर हुआ कि मैं भी थोड़ा बहुत लिखने लगी। कहते हैं ना, जिसके पास दर्द होता है वो उसी कलम की स्याही का काम करता है। वास्तव में वो कहानियाँ थीं ही नहीं, बस कागज़ पर उकेरा हुआ दर्द था। इसीलिए मैंने अंकल को भी वो कहानियाँ नहीं दिखाईं, क्योंकि उसमें मेरी ज़िंदगी के कुछ अनछुए पहलू भी थे जिसे सार्वजनिक करने की हिम्मत मुझमें नहीं थी। वहीं गोष्ठी में कुछ एक बार एक साहित्यिक पत्रिका के संपादक शुभम वैश्य जी भी आते थे। करीब साठ साल के शुभम वैश्य बेहद ही गंभीर व्यक्ति थे। अक्सर कम ही रचनाओं की तारीफ़ करते थे, टीका टिप्पणी बहुत करते थे। अगर उन्हें कोई अपना काम दिखाता तो उसका पूरा पोस्टमार्टम कर देते। उनके पीछे लोग उन्हें अकड़ू वैश्य बुलाते थे। पर उनका लेखन मुझे बहुत प्रभावित करता था। उसमें भी दर्द बहुत था। कभी कभी उनको पढ़ते हुए लगता, सागर की तलहटी में बहुत कुछ छिपा है जिसे निकालना ज़रूरी है। यह नहीं पता वो किस तरह से निकलेगा, खोद कर या झरने सा फूट कर। एक दिन जब दोपहर में वो घर आए तब अंकल आंटी घर पर नहीं थे। भाभी रसोई में व्यस्त थीं। पता नहीं कहाँ से प्रेरणा मिली, मैंने डरते डरते उन्हें अपनी लिखी कहानियाँ दिखाईं। किसी की प्रशंसा न करने वाले शुभम जी मौन होकर मेरी कहानियाँ पढ़ते रहे। उन्होंने मुझे ताकीद दी कि मैं अपनी कहानियाँ किसी को न दिखाऊं, खासकर शर्मा अंकल को। उनके मुताबिक लोग प्लॉट चुरा लेते हैं और जब तक तुम्हारी कहानियाँ छपेंगी उससे पहले ही उनका संग्रह आ जाएगा। मैं आह्लादित हो गई। मेरा मन एक बार फिर परी कथाएँ बुनने लगा। अकड़ू शुभम सर जो किसी को भाव नहीं देते हैं, उन्होंने मेरी कहानियों की प्रशंसा की। मेरी रचनाएं पत्थर को मोम कर सकती हैं। आखिरकार मैं भी प्रशंसा डिज़र्व करती हूँ।
लोग मुझे भी पसंद करते हैं। उस दिन से शुभम अंकल मुझमें व मेरी रचनाओं में खास दिलचस्पी लेने लगे। वो घर तो नहीं आते, पर कभी मुझे अपने ऑफिस में बुलाते और मैं दौड़ती भागती चली जाती। वो मेरी कहानियों को बहुत गौर से पढ़ते, मुझे लेखन की बारीकियाँ समझाते और मैं किसी अच्छे विद्यार्थी की तरह सब सीखती जाती। इसके अतिरिक्त भी वो मेरा बहुत ध्यान रखते थे, मुझे अच्छी साहित्यिक किताबें देते। मुझे नाथूराम के रसगुल्ले बहुत पसंद थे। जब वो मुझे ऑफिस में बुलाते तो रसगुल्ले ज़रूर मंगवाते। कभी कभी मुझे बड़े लाड़ से अपने हाथ से खिलाते भी। वो शाम बहुत हसीन थी, जिस दिन लाइब्रेरी में एक कहानी के प्लॉट पर घंटों चर्चा के बाद वो मुझे एक ओपन कॉफ़ी शॉप में ले गए। वहाँ चांद को देखते हुए बोले, नताशा, एक दिन तुम इस चांद की तरह चमकोगी, तुम में बहुत प्रतिभा है। जल्दी जल्दी कहानियाँ लिखो, फिर मैं उसे छपवाऊँगा। मेरा मन कृतज्ञता से भर उठा। मेरे मन में शुभम अंकल में पिता की छवि उभरने लगी। ऐसा ही तो होता है पिता का प्यार, निश्चल पवित्र। ऐसे ही तो होते हैं पिता जो अपने बच्चों का इतना ध्यान रखते हैं, उनको अपने से भी ऊंचा देखना चाहते हैं। मैं संतुष्टि के आसमान पर उड़ने लगती और खुद से ही कहती, भले ही आज मेरे पास मेरे पिता ना हो, पर मुझे पिता की तरह प्यार करने वाला कोई व्यक्ति तो मिला है। मेरे घाव भरने लगे और कलम सरपट चलने लगी। उन दिनों मेरे नौकरी के इंटरव्यू की डेट भी पास आ रही थी। मैं पढ़ाई में बहुत व्यस्त थी, फिर भी मैं पढ़ाई के साथ साथ अपनी कहानी पर काम करती रही। कहानी धीरे धीरे उपन्यास का रूप लेने लगी। इधर इंटरव्यू ख़त्म हुआ और उधर मेरा पहला उपन्यास, जिसमें मेरा दर्द था, आंसू थे और बहुत कुछ अनकहा था, पूरा हुआ। मैंने उपन्यास की पांडुलिपि शुभम अंकल को पकड़ा दी। वो पढ़ने का वादा कर पांडुलिपि लेकर चले गए। उसके बाद कई दिन तक उनका फ़ोन नहीं आया। मैंने फ़ोन किया तो बोले, मैं अभी अपने नए उपन्यास पर काम कर रहा हूँ। ये उपन्यास मील का पत्थर साबित होगा। साहित्य जगत में मेरे कई दुश्मन बन गए हैं, ये उनके मुंह पर तमाचा होगा। मैं अभी तुम्हारा उपन्यास नहीं पढ़ पाया हूँ, पहले अपना काम पूरा कर लूँ, फिर इत्मीनान से पढ़ूँगा। तुम अभी कुछ दिन मुझे डिस्टर्ब नहीं करना। मुझे दुख तो बहुत हुआ, पर मैं ये सोचकर संतुष्ट थी कि शुभम अंकल कोई कालजयी उपन्यास लिख रहे हैं। मैंने दिल ही दिल उन्हें शुभकामनाएं दी। कैसे ना देती, आखिर उन्होंने मेरी ज़िंदगी में पिता की कमी को थोड़ा सा तो भरा ही था। तीन चार महीने बीत गए। इस बीच मेरी शुभम अंकल से कोई बातचीत नहीं हुई। इन दिनों मैंने जी भर के देशी विदेशी साहित्य पढ़ा। साहित्य की दुनिया भी मेरी परिकथाओं की दुनिया से कम हसीन नहीं थी। मैं उसमें गहरे डूबती जा रही थी। तभी एक दिन सुबह के अखबार में शुभम अंकल को उनके उपन्यास गहरे साए पर साहित्य अकादमी के पुरस्कार की खबर पढ़ी। मैं सकते में आ गई। अंकल का उपन्यास छपकर आ भी गया, उस पर पुरस्कार भी मिल गया और अंकल ने मुझे बताया तक नहीं। मैंने शुभम अंकल को फ़ोन लगाया। दो बार मिस्ड कॉल जाने के बाद तीसरी बार उन्होंने फ़ोन उठाया।
मेरे बधाई देने पर भी उनकी आवाज़ में उत्साह नहीं था। उन्होंने कहा, नताशा, मैं इस समय अखबारों और पत्रिकाओं के इंटरव्यू में व्यस्त हूँ, बाद में फ़ोन करना। मेरे द्वारा उपन्यास भिजवाए जाने की बात पर भी वो बस हाँ हाँ कह कर रह गए। मुझे बहुत अजीब लगा, पर व्यस्त होंगे सोचकर मैंने बात पर ज़्यादा तूल नहीं दिया। दस दिन बीत गए, शुभम अंकल का कोई फ़ोन नहीं आया। मैं भी फ़ोन करना नहीं चाहती थी, क्योंकि मुझे विश्वास था कि अंकल खुद फ़ोन करेंगे। मैं कॉफ़ी का कप लेकर बालकनी में बैठ गई और अपने प्रिय बादलों की आकृतियों को देखने लगी। आसमान पर छोटे छोटे कितने सारे बादल थे। तभी एक बड़ा बादल वहाँ आया और छोटे छोटे बादलों को लीलने लगा। बड़ा बादल और बड़ा होता जा रहा था और छोटे बादल अस्तित्वविहीन। उस दिन एक और राज खुला। तालाब में ही बड़ी मछलियाँ छोटी मछलियों को नहीं खाती, बड़े बादल भी छोटे बादलों को खा जाते हैं। तभी शर्मा अंकल आए और कॉफ़ी का कप लेकर बालकनी में मेरे साथ बैठ गए। साहित्यिक बातें होने लगीं। बातों में ही मैंने उनसे शुभम जी की किताब गहरे साए के बारे में पूछा। उन्होंने बताया, सुना है वो तो किताब नहीं है, पन्नों पर बहता जीवन है। उसकी साहित्य जगत में बहुत चर्चा है, नायाब हीरा है, कालजयी रचना है। इतनी तारीफ सुनकर मैं आह्लादित हो गई। मैंने किताब पढ़ने की इच्छा जाहिर की। दूसरे दिन शर्मा अंकल किताब लेकर आए। मैंने दौड़कर किताब उठाई। पहला पन्ना शुरू ही किया, फिर दूसरा, फिर तीसरा। अरे, ये तो मेरा लिखा उपन्यास है। मैं पढ़ती गई, शुरू से अंत तक एक एक शब्द वही। मेरी आंखें भर आईं। इतना बड़ा धोखा! शुभम अंकल ने मेरा उपन्यास अपने नाम से छपवा लिया और पुरस्कार भी पा लिया। क्या क्या इसलिए वो मुझमें मेरी प्रतिभा में रुचि ले रहे थे? आह, मेरे पास तो कोई सबूत भी नहीं। घर में किसी को पता ही नहीं कि मैं लिखती हूँ। रोते रोते तकिया भिगोने के बाद ना जाने कब आंखें झपक गईं। उस रात फिर एक सपना देखा। परियों के देश में एक राक्षस आ गया है जिसने तबाही मचा रखी है। उसका चेहरा कभी पापा जैसा लगता, कभी महेश जी जैसा, तो कभी शुभम अंकल जैसा। वहीं माँ भी हैं, वो मुझे बचाना चाहती हैं, पर हर बार राक्षस मुझे पूंछ से मार कर भाग जाता है। वो मुझे खाता नहीं, बस मेरे लहूलुहान जिस्म को अधमरा छोड़कर भाग जाता है। मैं चिल्लाती हूँ, ज़ोर से चिल्लाती हूँ, मुझे मारकर क्यों भाग रहे हो? कम से कम सॉरी तो कहते जाओ। इतना तो मैं। तभी मेरी आंखें खुल जाती हैं। दूसरे दिन मैं शुभम अंकल से मिलने उनके ऑफिस गई। उन्होंने मुझसे मिलने से इनकार कर दिया। मैं ज़बरदस्ती दरवाज़ा खोलकर अंदर घुस गई। शुभम अंकल मस्ती से पान चबा रहे थे। उनको देखकर मेरे आंसू झरने लगे। एक बार फिर शब्द दगा दे गए। बहुत हिम्मत करके बोली, अंकल, मैंने आपको पिता की तरह देखा और आप, आपने ये क्या किया? मेरा उपन्यास अपने नाम से छपवा लिया।
कम से कम एक बार तो मुझसे पूछा होता, कम से कम एक बार कहा होता, नताशा मेरी बेटी, मैं साहित्य जगत में इस समय बहुत विरोध झेल रहा हूँ, ये उपन्यास मुझे दे दो। मैं खुशी खुशी दे देती, पर आपने तो धोखा दिया, अपनी बेटी को धोखा दिया। क्यों क्यों अंकल, क्यों? शुभम अंकल मुझे देखते हुए बहुत इत्मीनान से बोले, क्या बात कर रही हो नताशा, तुम्हारा उपन्यास वो मैं क्यों लूँगा? कितने साल हो गए मुझे लिखते हुए, अब मैं नवोदितों से ये सुनूंगा। और फिर तुम तुम कुछ ठीक ठाक लिखती भी हो क्या? कहती हो पिता की तरह समझा, पिता की प्रशंसा से इतनी ईर्ष्या। अच्छा है मेरी कोई बेटी नहीं है। पिता पिता करती हो, बेटी बनना भी आता है तुम्हें? वो तो मुझे लगा तुम थोड़ा अपसेट हो, इसलिए मैंने तुम्हें समय दे दिया। अब मुझ पर इतना घृणित इल्ज़ाम लगा रही हो, हद है। जाओ टीवी, रेडियो, अखबार, जिसमें जो कहना हो कह दो, कौन मानेगा तुम्हारे झूठ को? एक लड़की जो साइंस से पढ़ी है, साहित्य जानती भी नहीं, शुभम वैश्य के उपन्यास को अपना बता रही है। क्या ज़माना आ गया है, लोग लाइमलाइट में आने के लिए किसी पर भी आरोप मढ़ देते हैं। थोड़ी देर रुककर वो गहरी सांस लेते हुए बोले, अलबत्ता इससे मुझे और मेरे उपन्यास को बहुत फ़ायदा होगा, प्रचार होगा, क्या पता पद्म भूषण विभूषण भी मिल जाए। सोच लो, फिलहाल बाहर जाओ, अब मेरे पास कभी मत आना। शुभम अंकल कितने शांत भाव से बोल रहे थे और मैं दर्द से पगलाई जा रही थी। फिर भी मैं कुछ नहीं कर सकती थी। मुझे उपन्यास से कहीं ज़्यादा उस धोखे का दर्द था जो उन्होंने मुझे अपना बनाकर वह एक झटके से छोड़कर किया था। मेरा अव्यक्त गुस्सा मेरी रगों में निराशा बनकर दौड़ने लगा। क्रोध, घृणा, अपमान, दर्द से मेरी नसें तड़पने लगीं। इंटरव्यू का रिज़ल्ट भी आ गया। मैं सेलेक्ट नहीं हुई। कैसे होती? उन दिनों मैं उपन्यास लिखने में व्यस्त जो थी। दोबारा इंटरव्यू देने की ताकत मुझमें नहीं थी, ना ही साहित्य जगत में वापस लौटने की। मैंने शर्मा अंकल से वापस नानी के पास जाने की इच्छा व्यक्त की। एक हफ्ते बाद मैं दिल पर भारी बोझ लिए नानी के पास थी। मैं अपने बेड पर किसी कटे पेड़ की तरह जागी रही। जीवन मुझे बार बार धोखा दे रहा था और अब दोबारा खड़े होकर उससे टकराने की हिम्मत मुझमें नहीं थी। मेरे दिन पूरी तरह से रात में बदल चुके थे। कभी कभी मैं ज़ोर से चिल्लाती, कमरे का सामान इधर उधर फेंक देती। कभी बिना खाए पिए कई दिन निकल जाते, ना नहाना, ना खाना, ना ही ब्रश करना। नानी मुझे समझाना चाहती, पर उनकी मुझसे बात करने की हिम्मत ना पड़ती। उन दिनों भी पापा बहुत याद आते। काश पापा आते, एक बार सॉरी कहकर मुझे गले लगा लेते। एक बार, बस एक बार कहते कि मैं उनको प्यारी हूँ, लाडली हूँ उनकी। फिर चाहे लौट जाते अपनी उस दुनिया में। फिर कितनी ताकत आ जाती मुझमें, फिर मुझे किसी की ज़रूरत नहीं होती, अकेली लड़ जाती दुनिया से। पर अभी कैसे? जिसके पिता प्यार नहीं करते उसे दुनिया में कोई प्यार नहीं करता, कोई नहीं। ना पापा, ना सुबोध सर, ना महेश जी और ना ही शुभम अंकल। सभी धोखा देते हैं, सिर्फ धोखा।
मुझे रात में नींद नहीं आती। सारी रात कमरे की छत देखते हुए कटती। कभी गलती से झपकी लगती भी तो डरावने सपने आते। वही नुकीली पूंछ वाले राक्षस जो मुझे अधमरा करके छोड़ जाते। मैं चीख करके उठती, मुझे कमरे में काले साए दिखाई देते। मैं आंखें फाड़ फाड़ कर देखती तो साए दांत दिखाकर जोर से हंसते हुए गायब हो जाते। मैं फिर से चीखती। नानी मेरी हालत से परेशान थीं। वो जाने क्या क्या टोटके करने लगीं। ना जाने कितनी मस्जिदों से तावीज़ लाकर उन्होंने मेरे हाथों में बांध दिए। रात को मेरे कमरे में बैठकर हनुमान चालीसा पढ़ती, ना जाने कितनी मालाएं फेरती, व्रत करती, पर सब बेकार। मेरी उदासियों के साए और गहराने लगे। एक रात तेज़ दर्द हुआ सीने में। धड़कन इतनी बढ़ गई कि लगा दिल सब रिब्स तोड़कर बाहर आ जाएगा। पूरे शरीर में पसीना छूटने लगा, इतना कि मेरे कपड़े भीग गए। नानी मेरे बगल में ही सोई थी। सोई कहाँ, वो भी फिक्र के मारे बस आंखें नीचे ही पड़ी थीं। मुझे इस तरह से देखकर घबरा गई। वे रात ही रात ओला बुला मुझे डॉक्टर के पास ले गईं। डॉक्टर के पास थोड़ी देर बैठने के बाद ही मेरे दिल की चाल, दर्द, पसीना सब ठीक हो गया। डॉक्टर ने चेक करके कहा, मुझे पैनिक अटैक आया है, दिल एकदम सही है। फिर मेरी तरफ देखकर हंसकर बोले, इतना टेंशन मत किया करो, काश मेरे हाथ में सब होता तो मैं नानी को इस उम्र में इतना तंग न करती। उस रात हम वहीं हॉस्पिटल में रहे। सुबह लगा जैसे ठीक होकर घर जा रहे हैं, पर उस रात फिर वही हुआ। हम चार रात लगातार हॉस्पिटल जाते रहे और सुबह वापस आते रहे। डॉक्टर ने मुझे एंग्जाइटी दूर करने की बहुत सारी टैबलेट्स दे दी। अब मैं ज़्यादातर नींद में रहती, पर ये सपनों की दुनिया नहीं थी। ये नींद बहुत अजीब थी, जैसे जैसे कफन ओढ़कर कोई सांस ले रहा हो। भूख बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, वज़न लगातार गिर रहा था। एक दोपहर मुझे दूसरे कमरे से कुछ फुसफुसाहट की आवाज़ आई। मैं धीरे से उठकर दरवाजे के पास गई। नानी पड़ोस की औरतों के साथ बैठी थीं, वो रो रही थीं, उन्हें मेरी चिंता थी। पड़ोस की औरतें समझा रही थीं, इसकी शादी कर दो, देखना पति के प्यार में ठीक हो जाएगी। इतना सुनना था कि जाने कहाँ से मुझमें ताकत आ गई। दरवाजे पर हाथ मार मार कर चीखने लगी, हाँ कर दो मेरी शादी, कर दो, किसी से भी, कहीं भी, और और फिर एक नताशा पैदा हो जाए, उसका पिता भी उसे ना अपनाए, उसे छोड़कर चला जाए, एहसास तक ना हो उस दर्द का जो नताशा झेल रही हो, सॉरी तक ना कहे, सॉरी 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 कहकर मैं अपने सर को दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से मारने लगी। नानी ने उन औरतों को जाने का इशारा किया और मुझे किसी तरह से दरवाजे से अलग किया।
मैं बिस्तर पर निढाल होकर गिर गई। दिमाग में विचारों की श्रृंखला चलने लगी। मुझे कोई प्यार नहीं करता, कोई नहीं। सब सब मुझे बोझ समझते हैं। नानी भी तो मुझे संभालते संभालते पस्त हो गई हैं। ये तो नाना का जमा किया हुआ पैसा ना होता तो आज मेरे कारण वो सड़क पर भीख मांग रही होती। तो तो क्या मुझे मर जाना चाहिए? हाँ, यही ठीक रहेगा, फिर सब ठीक हो जाएगा। माँ जा ही चुकी हैं, नानी भी ज़्यादा नहीं जी पाएंगी और पापा पापा को तो फ़र्क ही नहीं पड़ता। मन ज़ोर ज़ोर से चीत्कार कर उठा, पापा आपको फ़र्क नहीं पड़ता मैं जीऊँ या मरूँ? पापा आपको फ़र्क नहीं पड़ता, नहीं पड़ता, नहीं ना? मैंने खुद को ख़त्म करने का निश्चय किया और धीरे से रसोई में जाकर अपने बाएं हाथ की कलाई की नस काटने की कोशिश करने लगी। तभी नानी ने बत्ती जला दी। उन्होंने मेरे हाथ से चाकू लेकर फेंक दिया और मुझे सीने से लगा लिया। कब नानी ने मुझे नींद की गोली खिलाकर सुला दिया मुझे पता नहीं। आँख खुली तो सामने व्योम बैठा था। शायद नानी ने बुलाया होगा। सुना तो था कि एक महीने पहले उसका तबादला गाजियाबाद हो गया है, पर अभी तक हमसे मिलने नहीं आया था। शायद नया घर व्यवस्थित करने में लगा होगा। हमेशा चहकने वाला व्योम आज उदास था। मेरा हाथ अपने हाथ में लेकर बोला, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी नताशा। मैंने हाथ हटाते हुए कहा, नहीं व्योम नहीं, अब ठीक नहीं होना है, अब माँ के पास जाना है। वहीं परियों की कहानी सुननी है जिनके जादू से सब ठीक हो जाता है। वही पापा की कहानी सुननी है जो जो अपनी बच्ची को नहीं ठुकराते, दुनिया भर के बच्चों को अपनाते हैं। वहीं जाना है जहाँ मेरी कल्पना के पापा रहते हैं। व्योम कुछ बोला नहीं, पर उसकी आंसुओं को रोकने की कोशिश करती आंखें मैंने देख लीं। तभी नानी आ गई और मेरे सर पर हाथ फेरते हुए बोली, कैसी है मेरी लाडो, आज हम डॉक्टर के पास चलेंगे। मैंने मुंह फेर लिया। व्योम ने मेरे मना करने के बावजूद मुझे ज़बरदस्ती उठाकर कार में बैठा दिया। हम ग्रेटर कैलाश के क्लिनिक के आगे रुके। मैंने आंख उठाकर देखा, मनोचिकित्सक आनंद सिन्हा। हमने अंदर प्रवेश किया। गहरे नीले रंग में रंगा कमरा, पर्दे दीवारों से रंग से मैच खाते हुए, एक कॉर्नर टेबल पर दोनों तरफ लगे हुए थ्री सीटर सोफे, कमरे के कोनों पर बड़े बड़े गमले और उनमें लगे फूलदार पौधे जिनकी खुशबू पूरे कमरे को महका रही थी। कमरे के बीचों बीच एक बड़ी सी मेज जिस पर डॉक्टर सिन्हा बैठे हुए थे। पचास पचपन वर्ष की उम्र, दरमियाना कद, स्वस्थ शरीर, चश्मे के पीछे छिपी दो भोली आंखें और चेहरे पर मासूम सी दाढ़ी। उन्हें देखते ही मेरा ध्यान अपने कपड़ों पर गया। ओह, मैंने तो कपड़े भी नहीं बदले। ये ये कहीं मेरा इलाज करने से मना ना कर दें, कहीं ये ना कह दें तुम तुम डॉक्टर खुराना से इलाज डिज़र्व ही नहीं करती। नहीं नहीं, पर ये तो डॉक्टर सिन्हा है, खुराना नहीं। ये पापा नहीं हैं, फिर मैं क्यों डर रही हूँ? मेरा दिल बैठने लगा, मुझे तेज पसीना आने लगा।
तभी एक महिला पानी लेकर आई। डॉक्टर सिन्हा ने मुझे पानी पीने को कहा। मैं एक ही घूंट में गिलास भर पानी गटक गई। डॉक्टर सिन्हा ने अपना बड़ा सा पेपर वेट घुमाते हुए मुझसे मेरे बारे में पूछा। मैं कुछ भी बताने की स्थिति में नहीं थी। नानी भी बार बार रुमाल से अपनी आंखें पोंछ रही थीं। व्योम ने बताना शुरू किया। उसने मेरी ज़िंदगी का पन्ना पन्ना मेरे सामने खोल कर रख दिया और मैं ऐसे सुनती रही जैसे दूसरे की कहानी सुन रही हूँ। एक बहुत ही मार्मिक कहानी जिसमें कई बार मेरे आंसू बह निकले। कहानी सुनने के बाद डॉक्टर ने मेरी ओर देखकर कहा, आपकी उम्र क्या है? जी चौबीस साल, मैंने उत्तर दिया। सच ए यंग गर्ल, आपको क्या आपकी उम्र का कोई लड़का पसंद नहीं आया? डॉक्टर ने मुझसे पूछा। इतने अजीब सवाल पर मैं थोड़ा अचकचा सी गई, फिर भी गला खखारते हुए बोली, नहीं। क्यों? डॉक्टर ने फिर से सवाल किया। क्योंकि उनमें बचपना बहुत होता है। मैंने अपने मन की बात एक झटके में उगल दी। तो आपको कैसे लोग पसंद आते हैं? पूछते हुए डॉक्टर ने व्योम और नानी को कमरे से बाहर जाने का इशारा किया। उन लोगों के जाने के बाद भी उन्होंने मुझसे सवाल पूछना जारी रखा। कई सवालों का जवाब देते हुए मुझे लगा कि मैं किसी ऐसे किरदार से मिल रही हूँ जिसे मैं बिल्कुल नहीं जानती। हाँ, कभी बहुत दूर से देखा है। एक लंबे उबाऊ सेशन के बाद उन्होंने मुझे जाने को कहा, वह व्योम और नानी को अंदर बुलाया। मैं अकेली बाहर सोफे पर पसर कर खिड़की से देखने लगी। सड़क पर आती जाती गाड़ियाँ बहुत अजनबी लग रही थीं। डॉक्टर सिन्हा अंदर उन लोगों को मेरे नर्वस ब्रेकडाउन के बारे में बता रहे थे। वे घबरा गए। डॉक्टर ने उन लोगों को समझाया कि मैं दवाई व काउंसलिंग से इसे बाहर तो निकाल लाऊंगा, पर यह दोबारा इसी चक्रव्यूह में फंस सकती है। दरअसल मेरी समस्या सिर्फ इतनी नहीं है, मैं दो तरह की समस्याओं से जूझ रही हूँ। एक तो डैडी इश्यूज़ व दूसरी पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। उससे निकलने के बाद इनर चाइल्ड हीलिंग करनी पड़ेगी। इतने बड़े बड़े शब्द सुनकर वो दोनों डर गए। व्योम का प्रश्न ही यही था, क्या वो ठीक हो पाएगी? डॉक्टर ने उन दोनों को विश्वास में लेते हुए कहा, बिल्कुल। फिर विस्तार से समझाते हुए बोले, डैडी इश्यूज़ एक बहुत बड़ा टर्म है जिसके अंदर बहुत सारी मनोवैज्ञानिक समस्याएं आती हैं, पर अगर नताशा के केस को देखा जाए तो ऐसे शिकार वो बच्चे, विशेषकर लड़कियां होते हैं जो बचपन में अपने पिता की ज़बरदस्त उपेक्षा का शिकार हुए हैं। वो दिल से चाहते हैं कि उनके पिता का नज़रिया उनके प्रति बदले, वो कोशिश भी करते हैं पर असफल होते हैं। ये अपेक्षा हीन भावना व कम आत्मसम्मान के रूप में नज़र आने लगती है। उन्हें कदम कदम पर वैलिडेशन या मान्यता की ज़रूरत होती है। वो ऐसे लोगों की ओर आकर्षित होते हैं जो उम्र में उनसे बहुत बड़े या पिता की उम्र के होते हैं। उन्हें अपनी उम्र के लोगों में बचपना लगता है। अपने पिता की उम्र के लोगों में भी ये उन लोगों को चुनते हैं जो खड़ूस, अकड़ू या उलझे व्यक्तित्व के मालिक होते हैं। वो उन्हें नकारते हैं और ये उनका दिल जीतने में जी जान से लग जाते हैं।
यहाँ भी देखिए, वो सारे अकड़ू डिटैच रहने वाले लोग जब नताशा की बेइंतहा मेहनत से उसकी ओर आकर्षित हुए तो हर बार उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा। हर बार उसे लगा कि वो स्पेशल है, तभी उससे एक अकड़ू डिटैच रहने वाला व्यक्ति लगाव महसूस कर रहा है। सब में उसे अपने पिता की मानसिक छाया नजर आती। हर बार उसे लगता कि अपने सच्चे प्यार से उसने पिता की बेरुखी को स्नेह की नमी में बदल दिया। उसे एहसास होता कि वो भी प्यार डिज़र्व करती है। इससे उसके टूटे हुए स्वाभिमान को ताकत मिलती, पर हर बार वो अंत में और टूट जाती, क्योंकि ये सब लोग उसके प्रति तब नर्म हुए जब उन्हें उसमें कोई स्वार्थ दिखा। वो सारे लोग जिन्हें जमाना अकड़ू या बुरा कह रहा है, उन्हें अपने प्यार के बदलने की कोशिश उसे अपनी जीत लगती, क्योंकि ये उसकी अंदरूनी गहरी इच्छा है जो पूरी नहीं हो पाई है। आप ही सोचिए, प्रेम स्नेह से भरे ऐसे लोगों की कमी है क्या जो नताशा को बहुत प्यार दे सकते हैं, जैसे उसके शर्मा अंकल? पर उसने उसमें पिता को कभी नहीं ढूंढा। क्यों? ऊपर से नॉर्मल लगती नताशा भी इस गहरे साए के अंधकार में जी रही है। पिता द्वारा अस्वीकार करना उसका खुद को अस्वीकार करना है। सारी जद्दोजहद उसी की है। अभी तो ये पिता को खोज रही है, अगर ये रोमांटिक रिश्ता बनाएगी तो भी ऐसे ही लोगों को खोजेगी। ऐसी महिलाएं रोमांटिक पार्टनर के रूप में भी ऐसे ही व्यक्तियों को चुनती हैं जो अकड़ू, बदमिजाज और स्वार्थी होते हैं। परंतु एक तरफा प्रयास भरा ये रिश्ता ताश के पत्तों के महल की तरह ज़्यादा दिन टिकता नहीं। फिर आंसू, फिर वैसे ही पुरुष की तलाश। वहीं पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर में अतीत के गहरे दर्द बार बार उभर आते हैं, जैसे अतीत की रील सी दिमाग में चल रही हो। पिता से मिलना और उनका फिर से नकार देना उसे गहरा घाव दे गया। वो घाव उसके दिल के सारे क्रियाकलाप को प्रभावित कर रहे हैं। वही रात को राक्षस के रूप में आ रहे हैं। ये ड्रैगन बढ़ रहे हैं और ये बढ़ते जाएंगे। इन सब से निकलने के बाद शुरू होगी इनर चाइल्ड हीलिंग। उसका इलाज करने में मुझे आप लोगों की मदद की आवश्यकता है। मुझे उम्मीद है मुझे आप सबका साथ मिलेगा। व्योम और नानी ने हाँ में सर हिला दिया। मेरा इलाज शुरू हो गया। मुझे अवसाद से लड़ने की दवाइयाँ दी गईं। मैं रोज़ डॉक्टर सिन्हा के क्लिनिक जाती। कभी मेरे साथ नानी होती, कभी व्योम, जो मेरे लंबे सेशन के दौरान बाहर बैठे रहते। डॉक्टर सिन्हा मुझे तरह तरह की कहानियाँ सुनाते, तरह तरह के सवाल करते, व्यायाम कराते। मुझे थोड़ा अच्छा लगने पर उन्होंने मुझे अपने क्लिनिक में ही योग और मेडिटेशन की क्लास ज्वाइन करवा दी। अब मैं अकेले क्लिनिक जाने लगी। सुबह की गई शाम को घर आती। थकने से नींद भी आने लगी और भूख भी खुलने लगी। ज़िंदगी की गाड़ी थोड़ा थोड़ा पटरी पर आने लगी।
उस दिन कई दिनों बाद व्योम आया। मुझे देखकर नानी से बोला, अरे नानी, ये तो फिर मुटा रही है, देखिए गाल टमाटर होने लगे। मैंने तकिया व्योम के मुंह पर फेंक मारा। व्योम ने गिरने का नाटक करते हुए नानी की गोद में सर रख दिया। नानी ने उसके गाल पर चपत लगाते हुए कहा, हट पगले, नज़र ना लगा। नज़र लगा नहीं रहा हूँ, नज़र रख रहा हूँ। मैडम मोटी हो गई तो मेरी कार का वज़न बढ़ जाएगा, बेचारी कैसे ढोएगी इसे। व्योम ने ऐसे मुंह बनाकर कहा कि हम सब हंस पड़े। महीनों बाद इस घर में हंसी गूंजी। मेरे साथ साथ मेरे घर की दशा बदलने लगी। सोफे के कवर, पर्दे खुशनुमा रंगों के से हो गए। मैंने भी फैशन के कपड़े पहनना शुरू कर दिया। आईलाइनर, काजल, लिपस्टिक मेरे ड्रेसिंग टेबल पर लौट आए। बालकनी में नए गमले आ गए, जिनमें खिले फूल अपनी खुशबू से सारे घर को महकाने लगे। उस दिन कई दिनों बाद मैंने किचन की ओर रुख किया। बड़ी मेहनत से पाव भाजी बनाई ही थी कि पेटू व्योम आ गया, सारी चट कर गया। मुझे चखने को भी नहीं दी। मैंने चिढ़कर कहा, व्योम तुम कब बड़े हो गए? मैं तो हमेशा बच्चा ही रहूँगा, दो दो बुढ़िया जो हैं इस घर में। व्योम ने शरारत में कहा। मैं मनी मन सोचने लगी, काश मैं भी बच्ची बन पाती। दूसरे दिन मैंने यही बात डॉक्टर सिन्हा से कही। उन्होंने कहा, मैं भी आज से तुम्हारी इनर चाइल्ड हीलिंग के ही बारे में सोच रहा था। उन्होंने मुझे एक टेडी बियर पकड़ा दिया और कहा, सोचो ये तुम हो, वो बच्चा जिसे प्यार नहीं मिला, इसकी उसकी बातों से ये घायल है, इसे प्यार दो। मैंने टेडी बियर को सीने से लगा लिया और फपक फपक कर रोने लगी। डॉक्टर ने कहा, ये तुम नहीं, ये बच्चा रो रहा है, इसे प्यार दो, बस प्यार। मैं उसे चूमने लगी, चूमती रही तब तक जब तक मेरे होंठ नहीं थक गए। कुछ दिन में मेरा रोना शांत होने लगा। मुझे लगा ये तो प्यारा है, कितना अच्छा है, कोई कुछ भी कहे इसे अपने ऊपर नहीं लेना चाहिए। जब मैंने ये बात डॉक्टर को बताई तो उन्होंने मुझे शीशे के सामने खड़ा कर दिया और कहा, अब ये बात खुद से कहो, रोज़ कहो। मेरे अंदर आत्मविश्वास आने लगा। मेडिटेशन ने मुझे अपने विचारों को देखना, थामना और बदलना सिखा दिया। मैंने नौकरी के लिए आवेदन भी कर दिया। कुछ समय बाद मेरा सिलेक्शन एक अच्छे स्कूल में हो गया। खुशी में व्योम ने एक छोटी सी पार्टी रखी। उसने गिलास में कोका कोला डालकर बड़े अंदाज से कहा, एक जाम नताशा की नई ज़िंदगी के नाम। मैंने उसे रोकते हुए कहा, नहीं व्योम, अभी पुरानी ज़िंदगी की कुछ यादें बाकी हैं। नई ज़िंदगी शुरू करने से पहले मुझे कुछ ज़रूरी काम करने हैं। क्या तुम मेरे साथ हरिद्वार चलोगे? व्योम ने हाँ कर दी। डॉक्टर के कहे अनुसार मैं तैयारी करने लगी। मेरे पास पापा का कुछ सामान नहीं था। एक फ़ोटो थी जो मैंने मोबाइल में खींची थी।
उस बुके के सूखे फूल जो पापा ने हवाई जहाज़ से उतरते पर मुझे दिया था, पापा के एसएमएस की फ़ोटो कॉपी, केरल से उठाकर लाया हुआ पापा का पेन, वो बड़े बड़े कार्ड्स जिसमें पापा की तरफ से मैंने लिखा था, सॉरी बेटा नताशा, मुझे माफ़ कर दो नताशा, सबको एक जगह इकट्ठा करके जला दिया और अपने दर्दनाक अतीत की स्मृतियों का एक अस्थि कलश तैयार किया। फिर व्योम के साथ हरिद्वार के लिए निकल पड़ी। अब आगे जो करना है करो या यूं ही खड़ी रहोगी? व्योम की आवाज़ के साथ मैं वापस वर्तमान में लौट आई। माँ गंगा अपने वेग के साथ बह रही हैं। मैंने अतीत की दर्दनाक स्मृतियों के अस्थि कलश को उनकी धारा में प्रवाहित कर दिया। प्रबल वेग के साथ बहते हुए अस्थि कलश की स्मृतियाँ मुझसे दूर होने लगीं। एक अजीब सा सुकून मेरे दिल को महसूस हुआ। दूर, बहुत दूर गंगा की धाराओं को देखते हुए मैंने कहा, जानते हो व्योम, अब पूरी तरह से मेरी नई ज़िंदगी शुरू हुई है। अब तुम कोका कोला की बोतल को लेकर चीयर्स कर सकते हो। व्योम का कोई उत्तर न सुनकर मैंने पलट कर देखा। उसकी आंखों में आंसू और लब पर मुस्कान थिरक रही थी। मुझे देखकर उसने अपनी दोनों बाहें फैला दी और मैं धरती की तरह उसके आगोश में समा गई। अभी आप सुन रहे थे वंदना बाजपेयी जी द्वारा लिखित एक सारगर्भित और ज्ञानवर्धक कहानी विसर्जन। आशा है कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।